मुके शंबानी से लेकि लक्ष्मी मित्तल तक सभी के गर में खास मोकों पे बनता है ये गुजराती उंदिया तो चलिए बनाते हैं ये गुजराती उंदिया पहले हम सभी सबजिया अच्छे से कट कर लेंगे उंदिया बनाने के लिए बेगन, आलू, सकरकंद, पपड़ी, केला, रतालू ले लेंगे उसमें हल्दी, धनिया पाउडर, नमक, हरी मिर्च, नारियल का बुरादा, अजवाइन, तील, मुकफली का पाउडर, शकर, हरालसुन, धनिया और तेल डाल के अच्छे से मिला लेंगे एक बाउल में गेहू, चावल और बेसन का आटा दाल देंगे इसमें कटकी हुई मेथी, नमक, हल्दी, लाल मिर्च, धनिया पाउडर और तेल डाल के गुंद लेंगे फिर हम मुठिया को फ्राइ कर लेंगे मैं बना रहे हूँ उंदिया चूले पर, वैसे उंदिया आप घर पे भी बना सकते हो पर चूले पर बनाओगे तो टेस्ट आपको बढ़िया मिलेगा एक बरतन में तेल डाल के तैयर की हुई सबजिया और फ्राइ किया हुआ मुठिया डाल देंगे थोड़ा सा पाने डाल के उंदिया को पकने देंगे दुनिया की बेहतरिन सबजियों में शुमार होता है उंदिया का तो आप भी अपने गर पे ज़रूर ट्राइ करें